टमाटर को लेकर क्या है खास खबर, चलिए जानते हैं। बता दें कि मेवात जिला बागवानी अधिकारी डॉक्टर दीन मोहम्मद ने कहा कि टमाटर हमारे जिला मेवात का वन जिला वन प्रोडक्ट में आता है। भारत सरकार ने भी इसको मान्यता दी है। टमाटर की खेती हमारे यहाँ सत्रह अठारह हजार एकड़ में होती है। इस बार बहुत अच्छी टमाटर की फसल है। किसी प्रकार की कोई ओलावृष्टि, बरसात या किसी प्रकार की कोई प्राकृतिक आपदा नहीं आई है। फसल में कोई नुकसान नहीं है। किसानों की फसल अच्छी आ रही है और कुछ जगह से टमाटर बाजार में आने लगे हैं। बहुत बेहतर तकनीक का इस्तेमाल हुआ है। कई सालों के प्रयास के बाद इस साल पूरी सफलता मिली है। मल्चिंग और लो टनल के साथ टमाटर की खेती लगाई गई है। धीरे-धीरे किसान तकनीक की ओर आ रहे हैं। डॉक्टर दीन मोहम्मद ने कहा है कि हमने अपना मार्केटिंग सेटअप भी शुरू कर दिया है। भरावटी गांव में एक सेटअप लगाया गया है जहां इंटरनेशनल कंपनियां सब्जियां खरीदने के लिए आएंगी। तो वहीं डिपार्टमेंट की तरफ से कोल्ड स्टोरेज और वेयर हाउस बनाए गए हैं, उस पर सब्सिडी दी गई है। विभाग के द्वारा एक करोड़ इकहत्तर लाख रुपए कोल्ड स्टोरेज के लिए भरावटी में सब्सिडी दी गई है। तो वहीं वेयर हाउस के लिए जो मेवली तथा मांडी खेड़ा में बनाए गए हैं। डॉक्टर दीन मोहम्मद ने कहा है कि मांडी खेड़ा में दो करोड़ इकहत्तर लाख तथा मेवली गांव में तीन करोड़ बारह लाख रुपए की सब्सिडी दी गई है। जिला बागवानी अधिकारी ने कहा है कि उनका प्रयास है कि जो किसान दिल्ली, गुरुग्राम, अलवर या अन्य शहरों के अलावा पंजाब की फसल पंजाब में फसल बेचने जाते थे, अब उनको मार्केटिंग यहीं से करवाई जाएगी। उनको अब दूर दराज इलाकों में जाने की आवश्यकता नहीं है। सेंटरों पर कलेक्शन होगा, ग्रेडिंग होगी और साफ सफाई होगी और उसके बाद उसकी पैकिंग होगी। जो भरावटी गांव में फूड पार्क बनाया गया है, उनमें भी अन्य सेंटरों के माध्यम से सप्लाई की जाएगी। इससे किसानों की न केवल आमदनी बढ़ेगी बल्कि किसानों को भाव भी अच्छा मिलेगा। समय और धन की बचत भी किसानों को होगी। कुल मिलाकर बागवानी विभाग किसानों की आमदनी दोगुना करने की दिशा में तेजी से कदम बढ़ा रहा है। आप देख रहे हैं नूंह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट।
टमाटर हमारे डिस्ट्रिक्ट का ओडीओपी है, यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में आता है, जो भारत सरकार ने भी इसको मान्यता दी है। और टमाटर की खेती हमारे यहाँ तकरीबन सत्रह अठारह हज़ार एकड़ में है इस टाइम पे। और इस बार बहुत अच्छी फसल हो रही है। कोई ओले या बरसात या किसी तरह की नेचुरल प्राकृतिक आपदा नहीं आई है, तो फसल में कोई नुकसान भी नहीं है और भरपूर जो है फसल किसानों की अच्छी आ रही है, अभी बिक्री भी हो रही है। और इस बार किसानों ने बहुत ही अच्छा तकनीक का इस्तेमाल किया है। हम हमारे लगातार प्रयासों के बावजूद इस साल हमें काफ़ी सफलता मिली है कि मल्चिंग पे बहुत सारा टमाटर लगाया गया है, लो टनल के साथ भी लगाया गया है। तो अब धीरे धीरे मेवात के किसान तकनीक की तरफ आ रहे हैं।
और इसी में हमने अपना मार्केटिंग सेटअप शुरू कर दिया है। अब इसमें भिरावटी में हमारा एक के आर फ़ूड के नाम से बहुत बड़ा एक सेटअप है, जहाँ इंटरनेशनल कंपनियाँ आएँगी सब्जियाँ खरीदने के लिए। वहीं डिपार्टमेंट ने कोल्ड स्टोर भी बनवाए हैं, वेयर हाउसेज भी हैं, उस पर सरकार ने सब्सिडी दी है। हम, हमारा डिपार्टमेंट ने एक करोड़ इकहत्तर लाख जो है एक कोल्ड स्टोर के लिए भी सब्सिडी दी है वहाँ भिरावटी में। और दो हमने इंटीग्रेटेड पैक हाउस बनवाए हैं, एक मेवली में बनवाया है और एक मांडी खेड़ा में बनवाया है, जिन पे मांडी खेड़ा वाले पे दो करोड़ छिहत्तर लाख रुपए की अनुदान राशि सरकार ने दी है और मांडी के मेवली वाले पे तीन करोड़ बारह लाख रुपए की सब्सिडी दी है। इनका पर्पज है कि जो हमारे किसान अभी दिल्ली, गुड़गांव या अलवर या पंजाब तक जो अपने टमाटर को लेके भटकते थे, दूसरी फसलों को लेके भटकते थे, अब उनकी मार्केटिंग यहीं से करवाई जाएगी। इन सेंटरों पे कलेक्शन होगा, सॉर्टिंग होगी, ग्रेडिंग होगी, साफ सफाई होगी, फिर उसकी पैकिंग होगी। और जो भिरावटी में हमारा जो फूड पार्क बन रहा है उसमें भी इन्हीं सेंटरों के माध्यम से सप्लाई की जाएगी, जिससे किसानों की आमदनी तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, क्योंकि इसमें रेट अच्छा मिलेगा और किसानों का किराया और भाग दौड़ और समय भी बचेगा।